हेलो दोस्तों, टेक्नोलॉजी इतनी तेज़ी से बदल रही है कि घंटों का काम मिनटों में किया जा रहा है। मुश्किल से मुश्किल कामों को भी अब आसानी से किया जा रहा है। चलिए इसे एक आसान एग्जांपल से समझ लेते हैं। मान लीजिए अगर कोई इंसान 15-20 साल पहले, जिसके पास छोटा सा नोकिया वाला फ़ोन होता था, अगर वो कहता कि हम आने वाले समय में टेक्नोलॉजी की मदद से हमारे दूर के रिश्तेदार को देख सकेंगे, यानी कि वीडियो कॉल कर सकेंगे। आप में से ज़्यादातर लोगों को इस बात में कोई खास बात नज़र नहीं आ रही होंगी, क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोगों ने वीडियो कॉल का इस्तेमाल किया है। लेकिन अगर हम उस समय के हिसाब से इस वीडियो कॉल की टेक्नोलॉजी को देखें तो वह उस समय बहुत ही रोमांचकारी और अविश्वसनीय थी। उसी तरह अगर मैं आपको कहूँ कि पृथ्वी पर अपना एक Artificial Sun होगा, यह सुनने में आपको अलग लगेगा या साफ तौर पर नामुमकिन भी लग सकता है। मगर ऊपर बताए हुए सभी बातें सच होने वाली है। इसका मतलब क्या हमारा एक Artificial Sun होगा? जी हाँ। चाइना के वैज्ञानिकों के अनुसार उनके द्वारा बनाया गया सूरज असली सूरज की तुलना में 10 गुना अधिक मात्रा में ताकतवर है और उसका कुल तापमान 1500 लाख डिग्री सेल्सियस है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, एक लोहे के रॉड को पिघलने के लिए 1500 डिग्री सेल्सियस तापमान लगता है और इसकी तुलना में आप सोच सकते हैं कि उस Artificial Sun का तापमान कितने लाखों गुना ज़्यादा है। मगर आपके मन में यह सवाल ज़रूर आया होगा कि इतने हाई टेम्परेचर वाला सूरज जो कि हमारे सूरज से 10 गुना अधिक गर्म है, वह कहाँ रखा गया होगा, इसे कैसे तैयार किया गया होगा और इसे मेंटेन कैसे किया जा रहा है। या इस तरह के बहुत सारे सवाल आपके मन में होंगे। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि इसे कैसे तैयार किया जाता है। आसान शब्दों में कहें तो ये पूरी प्रोसेस टंगस्टन से बने बहुत बड़े रिएक्टर के अंदर की जाती है। जब दो छोटे आइटम्स के बीच में रिएक्शन होती है तो उसकी वजह से एक सिंगल आइटम तैयार हो जाता है और उसके साथ बहुत सारी एनर्जी भी बाहर निकलती है और इस प्रोसेस को nuclear fusion कहते हैं। इस प्रोजेक्ट में भी दो हाइड्रोजन के छोटे आइटम का इस्तेमाल किया गया है, उस पर बहुत सारा प्रेशर लगाया गया है, उसी के साथ उस पर बहुत ही भारी मात्रा में हीट दी जाती है, जिसकी वजह से वो दो हाइड्रोजन के आइटम हीलियम में कन्वर्ट हो जाते हैं और उसी के साथ बहुत ही भारी मात्रा में ऊर्जा निर्माण होती है। चाइना के साइंटिस्ट दावा करते हैं कि आने वाले समय में उन्हें एनर्जी की कोई कमी नहीं होगी और यह एनर्जी बहुत ही क्लीन होगी, जिसकी वजह से पोल्यूशन बहुत ही कम होगा। हाल ही में साइंटिस्ट ने इस प्रोजेक्ट में पूरे डेढ़ मिनट तक 120 मिलियन डिग्री सेल्सियस के तापमान को मेंटेन करने की सफलता पाई है और इसी के साथ अगले 20 मिनट तक पूरे 160 मिलियन डिग्री सेल्सियस का तापमान मेंटेन किया था, जो कि हमारे सूर्य से 10 गुना ज़्यादा है। और यह इस प्रोजेक्ट के लिए बहुत बड़ी सफलता है और साइंटिस्ट दावा कर रहे हैं कि 2050 से पहले यह प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हो जाएगा। आइए एक और दूसरी टेक्नोलॉजी के बारे में जान लेते हैं, जहां हमारे फ़ोन को अभी कुछ केबी की स्पीड आती है, लेकिन इस टेक्नोलॉजी के आने के बाद से हमारे फ़ोन को 100 से 150 एम बी पर सेकंड तक स्पीड आ सकती है, चाहे वो इंसान कहाँ पर बैठा हो, कोई घने जंगल पर हो या किसी ऊंचे पहाड़ पर हो, या अपने घर में है। इस प्रोजेक्ट का नाम है starlink. starlink जो कि elon musk का एक फ्यूचर प्लान है, जिसके तहत वो दुनिया के किसी भी कोने में सैटेलाइट की मदद से इंटरनेट उपलब्ध करवाने का लक्ष्य रखा गया है। इस प्रोजेक्ट के अंदर पृथ्वी के लो ऑर्बिट में यानी कि 500 से 1000 किलोमीटर के दायरे में 42,000 सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा, जो पूरी दुनिया के हर हिस्से को कवर करेगा और आसानी से दुनिया के किसी भी हिस्से में इंटरनेट पहुंच पाएगा। हमारे इंडिया में भी इसे खरीदने के लिए प्री बुकिंग चालू हो गई है और इंडिया में यह 2022 तक लॉन्च होने वाला है। बहुत सी बातें जो हमारी कल्पना से परे है वह सब कुछ सच हो जाएंगी। जाहिर सी बात है कि अभी ये बातें नामुमकिन लग रही होंगी, लेकिन आने वाले समय में यह बातें आम लगने लगेगी। नए टेक्नोलॉजी को जानना और टेक्नोलॉजी के साथ ही जीना, इससे हम हमारी लाइफ को बेहतर बना सकते हैं। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और Facts के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।